जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे। हम लोग पढ़ रहे हैं इस समय Financial Accounting में Insolvency Accounts, दिवालिया खाते, जहां हम लोग कर रहे हैं इस समय प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स, क्योंकि इसकी थ्योरी, फॉर्मेट, डिफिनेशन ये सब कुछ तो मैं पहले ही बता चुका था। हाँ, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स हम लोगों ने नहीं करे थे, तो हम इस समय शुरू कर चुके हैं इंसॉल्वेंसी अकाउंट से रिलेटेड प्रैक्टिकल प्रॉब्लम, और 12 प्रैक्टिकल प्रॉब्लम हम लोग इस सेशन में अपने करेंगे। और उसके बाद में आपकी पूरी किताब के अंदर जो चैप्टर आपका Insolvency Accounts दिया है उसमें जितने भी पर्सन के इंसॉल्वेंट से रिलेटेड आपके क्वेश्चन दिए होंगे वो कोई भी ऐसा नहीं होगा जो आपसे ना लगे। जितने भी हम क्वेश्चन करने वाले हैं वो सब के सब एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं और उनमें से कई क्वेश्चन कई बार एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। तो आज इस श्रृंखला में हमारा दूसरा वीडियो होगा जिसके अंदर हम लोग दूसरा प्रैक्टिकल प्रॉब्लम करेंगे। आपसे कहना बस इतना है कि अगर वीडियो आपको अच्छा लगे, कंटेंट आपको समझ में आ जाए, तो वीडियो को सिर्फ शेयर जरूर कर देना अपने उन दोस्तों के साथ में जो Financial Accounting पढ़ रहे हैं। लाइक और कमेंट करना या ना करना। क्वेश्चन का पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel Commerce with Vedshira पे मिल जाएगा और स्क्रीन पे भी क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा। इन्फॉर्मेशन कुछ इस तरीके से दी गई हैं। On 1st January 2006, Ram commenced business with a capital of rupees six thousand three hundred fifty. His profits were rupees 5,554 for 2006 and 2007. He suffered a loss of rupees 2,500 in 2008. His drawings were rupees 9,000 up to December 31st, 2008. Prepare a statement of affairs and deficiency account of Mr. Ram on 31st December 2008 with the following informations: cash, stock, debtors, uh, फिर फर्नीचर, शेयर्स और loan, secured creditors, value of security held by secured creditors, ऐसा करके ये सब कुछ दिया हुआ है आपको। आ, और ये सारी कंडीशंस आपको दी गई हैं। नीचे लिखा है investment in shares realise at book value and a creditor of rupees 500 has left his claim for getting his payment. Okay, तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो क्वेश्चन के अंदर इंफॉर्मेशन कैसे दी गई है। सबसे पहले तो हम देखेंगे कि जो हमें सिक्योर्ड क्रेडिटर्स दिए गए हैं वो कहाँ हैं। तो secured creditors, value of security held by secured creditors 25,000 की दी गई है, 2500 की दी गई है। और यहाँ पर आप ढूंढो कि फर्नीचर का वैल्यू यहाँ पर सिक्योर्ड क्रेडिटर कितना दिया गया आपको? यहाँ मिसप्रिंट है क्वेश्चन के अंदर थोड़ी, आपको सिक्योर्ड क्रेडिटर्स की वैल्यू नहीं दी गई है। सिक्योर्ड क्रेडिटर्स की वैल्यू आपको क्वेश्चन के अंदर दी नहीं गई है। सीधे लिखा है कि value of securities held by secured creditors, जबकि सिक्योर्ड क्रेडिटर्स कितने के हैं ये नहीं दिया गया। क्वेश्चन के अंदर मिसप्रिंट है। सिक्योर्ड क्रेडिटर्स आपके फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज के हैं। कितने? फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज के हैं। ओके, सिक्योरिटी उनके पास ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज की है। जो अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स हैं वो including rupees thousands of his wife thirteen thousand है। कितना? थर्टीन थाउजेंड है। देखो जो वाइफ की से इसने लिया हुआ है उसके संदर्भ में कुछ नहीं दिया गया कि ये वाइफ से कैसा लिया हुआ है। वाइफ से जब लोन लिया जाता है तो ये दो तरीके का होता है। वाइफ से लोन, हाँ वाइफ भी लोन दे सकती है भाई, वो भी उसका भी बिजनेस हो सकता है, उसका भी प्रोफेशन हो सकता है, वहां से उसकी अर्निंग होती है। उसने देखा कि हमारा हस्बैंड परेशान है इस समय, उसका व्यवसाय बंद होने के कगार पे आ गया, तो उसने अपने हस्बैंड को लोन दे दिया। बिजनेस में ध्यान रहे, जब भी किसी से कुछ लिया जाता है तो लोन के तौर पे लिया जाता है। तो वाइफ भी लोन दे सकती है। वाइफ लोन दो तरीके से दे सकती है, खुद का बिजनेस है, खुद का प्रोफेशन है, या अपने पिता से लेकर के दे रही है। इस कंडीशन में उसने जो कुछ पेमेंट किया है उसे वापस करना होता है। और अगर उसने ऐसा नहीं किया हुआ है, ऐसा नहीं हुआ है, तो इसका मतलब है कि उसका पेमेंट वापस नहीं किया जाएगा। ये समझेंगे कैसे? क्वेश्चन के अंदर स्त्री धन लिख के आता है। अगर स्त्री धन लिख के आया है या कुछ नहीं लिख के आया तो ये माना जाता है उसने अपनी कमाई से दिया है। और जब कभी क्वेश्चन के अंदर लिखा है कि उसने पति की आय में से इतना पेमेंट किया हुआ है, तो अगर पति की आय में से उसने पेमेंट किया है तो उसको पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं होती है, वो पेमेंट नहीं किया जाता है। बात क्लियर है? तो जब कभी क्वेश्चन के अंदर स्त्री धन लिख करके आ जाए, स्त्री धन, इंग्लिश हिंदी दोनों में स्त्री धन लिखा होगा, तो उसे पेमेंट करेंगे, और अगर नहीं लिखा है तो पेमेंट नहीं करेंगे। तो इस क्वेश्चन के अंदर नहीं लिखा है। चलो देखते हैं कैसे तैयार करेंगे स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स। तो हम लोग को तैयार करना है statement of affairs of mister Ram as on thirty first December two thousand eight भी इसके नीचे लिखना होता है, लेकिन मैं लिखूंगा नहीं क्योंकि फिर मेरे पास यहाँ जगह कम पड़ जाएगी। ओके, और मैं आपको बता दिया हूं इसके नीचे लिखना होता है, मैं इधर लिखे दे रहा हूं, इसको लिखेंगे as on thirty first December two thousand eight. Okay, आप नीचे लिखिएगा क्योंकि आपके पास ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लियर? ये नीचे इसके लिखा जाता है as on thirty first December two thousand eight. Year या डेट यही रहेगी ऐसा जरूरी नहीं है, मेरे क्वेश्चन में डेट और ईयर है ये ऐसा है, इस वजह से हम ऐसा कर रहे हैं। तो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर के लिए कॉलम बनाएंगे और कॉलम आप जरूर बनाइएगा, हर क्वेश्चन के अंदर बनाइएगा, क्योंकि फॉर्मेट के भी नंबर होते हैं, ये याद रखिएगा हमेशा। जो मार्केट में जो दिखता है वही बिकता है। अगर आप अच्छा काम कर रहे हैं तो आपको नंबर भी अच्छे मिलेंगे। अब अच्छा काम मतलब अच्छा फॉर्मेट, ठीक। मेरा, मेरा थोड़ा राइटिंग की वजह से रहता है इशू हमेशा, है ना, तो इसको थोड़ा मैनेज करिएगा। अगर इसको मैनेज कर पाओगे तो चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आएंगी, है ना। अब ये मेरे सुधारे सुधरी नहीं और शायद कभी इतना प्रयास भी नहीं किया, बहुत अच्छी होनी ही चाहिए, जब समय था तब किया नहीं। तो ग्रॉस लाइबिलिटी, फिर इधर लाइबिलिटी, इधर आपका एक्सपेक्टेड टू रैंक, इधर एसेट्स और इधर एस्टिमेटेड टू प्रोड्यूस, सीई होता है प्रोड्यूस। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन के अंदर अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स लिस्ट ए, इसके अंदर है sundry creditors, sundry creditors. Insolvency बहुत समझने वाला विषय है, इसकी हर एक आ, और इसमें एक चीज और अच्छी, बहुत अच्छी बात है, इसमें हर एक लिस्ट का नंबर होता है। हर एक लिस्ट 15 नंबर में आने वाला है क्वेश्चन, हर एक लिस्ट का नंबर, 12 नंबर का स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स, 3 नंबर का डिफिशियंसी अकाउंट। ओके, बस ठीक है। चलो, सन्ड्री क्रेडिटर्स हैं 13,000 रुपए के। कितने? 13,000 रुपए के। इसमें से क्या हुआ, इसमें से क्या हुआ, वाइफ लोन है, वो भी बिना कुछ कहे कितना है, 1,000, तो ये पेमेंट नहीं करना पड़ेगा, तो कितना बचा, 12,000। उसके बाद में एक creditor exemption from a creditor, एक क्रेडिटर ने देखा कि हमारा मित्र है, क्योंकि ये मित्र ही वाले ही होते हैं सब, इधर अनसिक्योर्ड में कौन होता है, मित्र ही होते हैं। उसने देखा मित्र बहुत परेशान है, 500 रुपए का लोन हमने भी इसको दिया था, लेकिन चलो अब नहीं लेंगे, नहीं लेंगे तो फिर अब देना ही नहीं है, तो फिर वो और कम हो गया, कितना बचा, 11,500 रुपए। तो 11,500 यहां लिखेंगे और 11,500 रुपए यहां लिखेंगे। लिस्ट ए का मामला खत्म।
एक बार देख लेता हूं, वैसे कहीं पर कुछ दिया हुआ तो नहीं है। और तो आ, कोई बीपी स्टॉक एंड ट्रेड वगैरह बीपी वगैरह कुछ है ही नहीं, तो बस खत्म। ओके, कुछ नहीं है। हाँ ठीक, हाँ आ, ओके ठीक, चलो तो ये हो गया हमारा ग्यारह हजार पाँच सौ। अब उसके बाद में fully secured creditor list B, यहां पर value of security, value of security कितनी है, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड है। क्वेश्चन के अंदर मिसप्रिंट है, मैं आपको बता रहा हूं कि फिफ्टीन हंड्रेड के सिक्योर्ड क्रेडिटर हैं। कितने सिक्योर्ड क्रेडिटर हैं? फिफ्टीन हंड्रेड के। तो यहां पर लोन कितना, पंद्रह सौ का, पंद्रह सौ का हमने लोन लिया, पच्चीस सौ रुपए की सिक्योरिटी दी। कौन सी सिक्योरिटी है, कोई नाम नहीं है, तो भी हजार रुपए इनके पास हमारा ज्यादा है ना, उस ज्यादा वाली वैल्यू को क्या कहते हैं, सरप्लस। और क्या करते हैं, टू बी कंट्रा, कहां, लिस्ट जी। कंट्रा आइटम इसको कहां ले जाते हैं, लिस्ट जी में लेके चले जाते हैं। Surplus to be contra list G, list G में ट्रांसफर कर देंगे। हम देखते हैं इसके अंदर पार्सली सिक्योर्ड के लिए कुछ है ही नहीं। यहां पर देखो पंद्रह सौ लिखेंगे हम लोग। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी दो में दो हज़ार में पूछा गया, कानपुर में दो हज़ार सात में पूछा गया है। Partially secured creditor list C, यहां कुछ है ही नहीं, इसकी वैल्यू बाहर आती नहीं, इसमें कुछ है नहीं। ठीक, बचा कौन, Preferential creditor list D. Preferential ढूंढ लो कितने हैं। Preferential creditor for rent and tax one ninety, कितना, वन नाइनटी, एक सौ नब्बे रुपए के हैं। इसको क्या करते हैं, deducted from list G, one ninety. Okay, आज वाले क्वेश्चन में स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स और डिफिशियंसी दोनों करने वाला हूं। अच्छा क्वेश्चन है, छोटा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इधर की मेरी चारों लिस्ट हो चुकी हैं, टोटल कर लेंगे तो यहां तो कुछ है ही नहीं, तो ग्यारह हजार पांच सौ रुपये ही आएगा। इसका भी टोटल बाहर नहीं जाता। इधर ग्यारह पांच सौ, पांच सौ और मिला लो बारह, तेरह हजार, तेरह हजार एक सौ नब्बे। इधर आ जाओ, सन्ड्री एसेट्स, लिस्ट ई, यहां कौन सी एसेट्स लिखी जाती हैं? जो इंसॉल्वेंट पर्सन के ओनरशिप में है। अगर किसी को सिक्योरिटी के तौर पे दे रखा है, मॉर्गेज के रूप में दे रखा है, उसको नहीं लिखते। जो फ्री होल्ड प्रॉपर्टी वो यहां आएंगी। तो देखो, चलो ढूंढो, कैश है दो सौ तीस रुपए का, कैश टू थर्टी और टू थर्टी दोनों जगह वैल्यू लिखेंगे। कैश के बाद में स्टॉक एक हजार का है, छह सौ छाछठ रियलाइज होगा। स्टॉक एक हजार का है, सिक्स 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 रियलाइज होगा। स्टॉक के बाद में डेटर्स आ गए, गुड, डाउटफुल ये हो गए। Fixtures and fitting five sixty four two eighty two, fixtures, ये फिक्चर्स एंड फिटिंग, ये जो फिक्चर्स होता है ये क्या होता है, अगर आप जानते हैं तो हमें जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। फिक्चर्स एंड फिटिंग कितनी, five sixty four two eighty two. Okay, तो फिक्चर्स फिक्चर्स फिटिंग हो गया। उसके बाद में शेयर्स फाइव हंड्रेड, शेयर्स कितने हैं, फाइव हंड्रेड के शेयर्स हैं, और इसके लिए कहा है ये बुक वैल्यू पर रियलाइज होंगे, तो फाइव हंड्रेड और फाइव हंड्रेड। उसके बाद में शेयर्स के बाद में क्या है, असुरक्षित लेनदार पत्नी के एक हजार रुपये सहित ये हो गए, ठीक है, अनसिक्योर्ड क्रेडिटर ठीक है। सिक्योर्ड क्रेडिटर्स यहाँ पर मिसप्रिंट था, सिक्योर्ड क्रेडिटर्स के जगह फिफ्टीन परसेंट वो हो गया, और सभी वैल्यूज हम लिख चुके हैं। ओके, तो चलो इसका टोटल करते हैं। यहाँ चार छः तीन नौ पाँच पाँच दस दो बारह और एक एक दो, दो हजार दो सौ चौरानवे। यहाँ ले आओ तो छः दो आठ, छः तीन नौ आठ सत्रह, छः दो आठ दो दस पाँच पंद्रह एक सोलह, सोलह सौ अठहत्तर। ओके, तो हमारा ये लिस्ट ई हो चुका है पूरा। ओके, लिस्ट ई हमारी हो चुकी है। अब उसके बाद में हम चलेंगे और क्या लिखेंगे, डेटर्स। डेटर्स की लिस्ट क्या है, लिस्ट एफ। कितने, कैसे कैसे, गुड, गुड डेटर्स देखो कितने दिए गए हैं। तो जब डेटर्स में हम चलते हैं तो देख रहे हैं डेटर्स गुड हैं सात हजार के, तो सात हजार यहां पर भी आएगा। गुड के बाद में जब हम देख रहे हैं तो डाउटफुल हैं अठारह सौ के छह सौ रियलाइज होगा।
डाउटफुल हैं 1800 के, जिनसे 600 रियलाइज होने की उम्मीद है। और बैड, ये जो बैड हैं, बैड कितने दिए हुए हैं, तो डेटर्स बैड दिए हैं 1500, और बैड का मतलब होता है जिनसे कुछ भी ना मिलेगा। तो आठ पाँच तेरह और सात एक आठ एक नौ एक दस, दस हजार तीन सौ ये अंदर हो गया। इससे मतलब नहीं, बाहर की वैल्यू लेके चलो तो आठ सात छः छः बारह, सात एक आठ एक नौ, नौ हजार दो सौ अठहत्तर हो गया। उसके बाद में होता है bill of exchange list G, यहां पे आते हैं बी आर, वो है नहीं तो डैश कर दो और फिर वही वैल्यू आप नीचे ले लो। देखो संपत्तियां बिकती चली जा रही हैं, वैल्यू रियलाइज होती चली जा रही है। पहले सभी संपत्तियां बेची तो सोलह सौ अठहत्तर रुपए मिल गए, फिर डेटर्स बेच दिए तो नौ हजार दो सौ अठहत्तर हो गए, बी आर बेच दिया तो भी नौ हजार दो सौ अठहत्तर, क्योंकि बी आर है ही नहीं। अब क्या करेंगे, अब हमारे पास में क्या विकल्प बचा है कि हम पेमेंट करें। किसका पेमेंट करें, पेमेंट करें या वसूली करें, क्योंकि लिस्ट डी से पहले लिस्ट बी है। एक हजार रुपया सिक्योर्ड, फुली सिक्योर्ड क्रेडिटर्स के पास हमारा फालतू पड़ा हुआ था, लिक्विडेटर उसको वापस लाएगा तो हम उसको यहां पर ऐड करेंगे, सरप्लस ऑफ लिस्ट बी कितना, थाउजेंड। अब संपत्तियां कितने की हो गई, दस हजार दो सौ अठहत्तर की हो गई। कितने की, दस दो सौ अठहत्तर की हो गई। बिल्कुल सभी संपत्तियां बिक चुकी हैं तो इतना पैसा आ चुका है। इसमें से सबसे पहले किसको देंगे, प्रेफरेंशियल को। हमने लिखा है डिडक्टेड फ्रॉम लिस्ट जी। सबसे पहले किसको पेमेंट करेंगे, प्रेफरेंशियल को। तो कर दो, लिखेंगे प्रेफरेंशियल क्रेडिटर लिस्ट डी 190, तो ये आठ बचेगा, सत्रह से नौ जाएगा तो आठ बचेगा, एक से एक जाएगा तो जीरो बचेगा, यहाँ जीरो यहाँ जीरो। दस हजार अट्ठासी रुपए की संपत्तियां बची, टेन थाउजेंड एट्टी एट की एसेट्स बची, जबकि पेमेंट कितना करना है, ग्यारह हजार पांच सौ रुपए का करना है। तो कितना पेमेंट नहीं हो पाएगा चाहे कुछ भी कर लें। तो ग्यारह पाँच सौ में से दस अट्ठासी माइनस कर दो, आठ और दो दस होता है, यहाँ पर आठ एक नौ एक दस हो गया, यहाँ पर हमारा कितना आ गया, हाँ, आठ एक नौ एक दस हो गया, एक हो गया, तो यहाँ पर चार आ गया, और यहाँ पर चार एक पाँच हो गया, और यहाँ पर एक, चौदह सौ बारह रुपए की डिफिशियंसी आ गई।
डिफिशियंसी लिस्ट एच मिला लेता हूं एक बार, डिफिशियंसी कितनी आ रही है, 1412 ही आ रही होगी जहां तक, हाँ 1412 आ रही है। अब हमको करना है डिफिशियंसी अकाउंट। हमारा स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बन चुका है, इसका स्क्रीनशॉट आपको लेना है तो ले लीजिए। इसके बाद हम बनाएंगे डिफिशियंसी अकाउंट। डिफिशियंसी अकाउंट की खासियत ये है, उसको बना के हम ये जान लेंगे हमने क्वेश्चन सही लगाया या गलत, क्योंकि डिफिशियंसी के दोनों ही कुछ पार्ट बराबर आने चाहिए। डिफिशियंसी बनाने से पहले एक बात मैं बता दूं आपको, कुछ चीजें मैं नोट आउट कर लूं, जैसे लिस्ट ई का टोटल, लिस्ट ई देखो बाई यहाँ पर है बाईस चौरानवे और यहाँ पर है सोलह अठहत्तर, तो बाईस चौरानवे और सोलह अठहत्तर, इन दोनों की वैल्यू से हमारा काम चल जाएगा। लिस्ट एफ यहाँ पर दस तीन सौ और यहाँ पर सात हजार छः सौ, ये देखो सात हजार छः सौ, ये वाली वैल्यू केवल इतनी, इनका डिफरेंस ही केवल वहां लिखना होता है, तो डिफरेंस सीधे यहाँ से उठा लेंगे, है ना। एक बार ये वाला टोटल चेक कर लें, बाईस चौरानवे ही आएगा, पता चले इस वैल्यू को रखने की वजह से क्वेश्चन गलत हो जाए। दो सौ तीस प्लस एक हजार, दो सौ तीस प्लस एक हजार plus five six four plus five hundred, बाईस चौरानवे। ओके, चलो अब बनाते हैं डिफिशियंसी अकाउंट। जब डिफिशियंसी अकाउंट बनाते हैं तो इसको अकाउंट के फॉर्मेट की में केवल रखते हैं, अदरवाइज ये एक स्टेटमेंट है, क्योंकि टोटल बराबर किसका आता है, बैलेंस शीट का। तो बैलेंस शीट कब बनाते हैं, जब बिजनेस रनिंग में होता है, गोइंग कंसर्न होता है तो बैलेंस शीट, खत्म हो रहा है तो स्टेटमेंट बनाएंगे डिफिशियंसी का कि आखिर खत्म हुआ क्यों। डिफिशियंसी अकाउंट जब बनाएं तो याद रखें, आपको क्वेश्चन जब डिफिशियंसी अकाउंट के साथ में दिया जाता है तो एक फॉर्मेट ऊपर दिया जाता है, एक पैराग्राफ ऊपर होता है। डिफिशियंसी की बहुत सारी वैल्यूज वहां से ही रिलेटेड होती हैं। आपके स्टेटमेंट ऑफ अफेयर से कुछ वैल्यू यहाँ खिसक के आती हैं, बस उनको हमें यहाँ लेके आना है, बस और कुछ नहीं। सबसे पहले उस पैराग्राफ पे जाओ, उसके बाद एक एक लिस्ट पे चले जाओ। कहाँ जाओ, सबसे पहले पैराग्राफ की वैल्यू ले लो, फिर एक एक लिस्ट पे चले जाओ, सारी वैल्यू आपकी हो जाएंगी। कैसे, चलो मैं आपको बताता हूं। देखो सबसे पहले क्वेश्चन के अंदर जो पैराग्राफ सबसे ऊपर दिया गया है उसमें क्या लिखा है कि इसने अपना बिजनेस फर्स्ट जनवरी 2006 को स्टार्ट किया था, कितनी कैपिटल के साथ में, 6350 रुपए की कैपिटल के साथ। जितने प्रॉफिट वो सब इधर, जितने लॉसेज वो सब इधर। कैपिटल इसके प्रॉफिट का एक पार्ट है, तो कैपिटल 6350 रुपए लिख दिया। उसके बाद में इसको क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ 2006 और 7 में इसको पांच हजार पांच सौ चौवन रुपए का प्रॉफिट हुआ। बिजनेस प्रॉफिट पांच हजार पांच सौ चौवन रुपए का प्रॉफिट हुआ, five thousand five hundred five fifty four. उसके बाद में इसको लॉस हुआ दो हजार पांच सौ रुपए का, बिजनेस लॉस दो हजार पांच सौ। उसके बाद इसने ड्राइंग करी कितनी, नौ हजार रुपए की, आहरण कर लिया नौ हजार। अब देखो पैराग्राफ की सभी वैल्यूज खत्म हो गई। क्या हो गई? पैराग्राफ की सभी वैल्यूज खत्म हो गई। अब आ जाओ स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स, एक एक लिस्ट देखते चलेंगे। तो लिस्ट ए देख रहे हैं, वहां पर दो वैल्यू आई, क्या? वाइफ्स लोन, एक हजार का लोन इसने अपनी पत्नी से ले लिया था, वापस नहीं करना पड़ा तो प्रॉफिट हो गया। एग्जेम्पशन फ्रॉम अ क्रेडिटर, पांच सौ रुपए का एक क्रेडिटर था इसका मित्र, जिसने इससे कहा था कि हम अब तुमसे पैसा नहीं लेंगे, छोड़ दिया तो प्रॉफिट हो गया। किसी को कुछ लेना हो वो कहते नहीं लेंगे तो प्रॉफिट है, मतलब पैसा रुपए की बात है, ठीक। तो ये प्रॉफिट हो गया। लिस्ट ए खत्म, लिस्ट बी में आओ। लिस्ट बी में जो सिक्योरिटी दी गई उसका वैल्यू ही नहीं था, ये दिए नहीं गया था कि वो है कितने की, इस वजह से कुछ नहीं। लिस्ट सी में आओ, है नहीं। लिस्ट डी में आओ, कुछ नहीं, वहां कोई लॉस थोड़े होता है। लिस्ट ई में आओ, लिस्ट ई में आए तो बाईस सौ चौरानबे रुपए की असेट्स को बेचने से आपको सोलह सौ अठहत्तर रुपए मिले, आपका लॉस हुआ कि नहीं? तो हेडिंग डालेंगे loss on realisation of assets. Number एक, सन्ड्री एसेट्स। सन्ड्री एसेट्स कितने की थी? बाईस सौ चौरानबे रुपए की थी, उनको जब बेचा तो सोलह सौ अठहत्तर रुपए मिले, बीच में जो नहीं मिला वो नुकसान हो गया। कितना? चौदह से आठ जाएगा तो छह बचेगा, यहां पर आठ से सात जाएगा तो एक बचेगा, और यहां पर बारह से छह जाएगा तो छह बचेगा, एक से एक जाएगा कुछ नहीं, छह सौ सोलह रुपए का नुकसान हो गया। डेटर्स, डेटर्स थे दस हजार तीन सौ रुपए के, लेकिन मिला केवल सात हजार छह सौ रुपए, तो तेरह से छह जाएगा तो कितना बचेगा? सात, सात छह तेरह होता ना, और यहां पर नौ से सात जाएगा तो दो बचेगा, सत्ताईस सौ रुपए का नुकसान यहां हो गया। क्लियर? उसके बाद लिस्ट एफ में आओ, हो गया, लिस्ट ई हो गई, लिस्ट एफ हो गई, लिस्ट जी में आओ, बी आर है नहीं। लिस्ट एच पे आओ, डिफिशियंसी। डिफिशियंसी तो वो वैल्यू है जो पेमेंट नहीं करनी पड़ी, इंसॉल्वेंट पर्सन उतना पेमेंट करने से बच गया, जो पेमेंट करने से आप बचेंगे वो आपका प्रॉफिट हो जाएगा। इस वजह से डिफिशियंसी लिस्ट एच यहां पर आएगी हमेशा।
कितनी, चौदह सौ बारह रुपए। अब अगर आप नहीं करते, यहां लिखते तो बैलेंसिंग फिगर ये आ जाता चौदह सौ फिगर, चौदह सौ बारह, और अगर लिख दिया है तो टोटल बराबर आना चाहिए, नहीं आएगा तो गलत है कहीं ना कहीं पर। तो देखो ये छह हो गया, एक हो गया, पांच छह सात छह तेरह और पांच अट्ठारह, दो एक तीन, नौ एक दस, दस दो बारह, बारह और दो चौदह, चौदह हजार आठ सौ सोलह रुपये। इधर का भी आया तो, तो फिर बहुत बढ़िया, चार दो छः और नहीं तो गलत, पाँच पाँच दस से ग्यारह, तीन एक चार पाँच चार नौ, नौ पाँच चौदह, चौदह चार अट्ठारह, छः एक सात, सात पाँच बारह, बारह एक तेरह, तेरह एक चौदह, चौदह हजार आठ सौ सोलह रुपये। डिफिशियंसी अकाउंट का भी टोटल हमारा आ चुका है बराबर एकदम मैच करते हुए। तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया है, जिसमें हमने स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स और डिफिशियंसी अकाउंट दोनों को किया हुआ है। उम्मीद है आपको बहुत ही सरलतापूर्वक समझ में भी चीजें आ गई होंगी। देखिए मैं फिर कहता हूं, अगर आप लगातार प्रैक्टिस करेंगे तो ये चीजें आपको समझ में आ जाएंगी। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि एग्जाम से पहले केवल एक वीडियो देखेंगे और एग्जाम में बैठ के हम क्वेश्चन कराएंगे, तो आपका मानना बिल्कुल भी गलत है, ऐसा कतई नहीं कर पाएंगे आप। अगर दो चार दिन पहले भी पढ़ना शुरू किया तो भी आप न्यूमेरिकल नहीं लगाएंगे, आप केवल और केवल थ्योरी करके आएंगे। ओके, तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और कमेंट करना या ना करना, लेकिन शेयर जरूर कर देना उन दोस्तों के साथ अपने जो इस समय Financial Accounting को अपने सिलेबस में पढ़ रहे हो। मिलेंगे अगले वीडियो में एक और बेहतरीन क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।